हेलो एवरीवन, हैप्पी होली। दोस्तों, परिवार में सभी के लिए त्योहार का सिर्फ एक ही मतलब होता है, मस्ती और खूब सारी मस्ती। वहीं दूसरी ओर त्योहार चाहे कोई भी हो, हाउस वाइफ के लिए उसका मतलब सिर्फ और सिर्फ एक होता है, काम, यानी ढेर सारा काम। इसीलिए आपकी दोस्त दीपिका कुछ ऐसे टिप्स आपके साथ शेयर करने वाली है जो आपके बारह के बारह महीनों के कामों को आसान बना देंगे। तो जो टिप पसंद आए उसे तुरंत लाइक कर दीजिएगा। इसी के साथ शुरू करते हैं। दोस्तों, अक्सर आपने नोटिस किया होगा कि जो काले रंग के कपड़े होते हैं ना, चाहे पैंट हो, शर्ट हो, टी शर्ट्स हो, उन्हें हम जितना मर्जी केयर से वॉश करें, जेंटल में धोएँ, लेकिन एक दो बार की धुलाई के बाद ना थोड़ी रफनेस आ जाती है। हल्के हल्के से उनके अंदर वाइट स्पॉट से नज़र आते हैं, छोटे छोटे से रुए नज़र आते हैं। बाहर आने जाने में ऐसे कपड़ों को जब पहन के जाओ ना तो अच्छा नहीं लगता है। तो ऐसे में दोस्तों, जो एकदम से नए कपड़े हैं, आने जाने वाले पार्टी वेयर कपड़े हैं, उनके साथ आप वही ट्रिक फॉलो कीजिए जो अक्सर मैं फॉलो करती हूँ। जो बड़ी वाली चौड़े वाली टेप आती है ना, ट्रांसपेरेंट टेप, उसे ले आइए। अब टेप को खोलने का तरीका ज़रा सा अलग है, ध्यान से देखिएगा। यानी कि टेप हमें उतनी ज़्यादा निकाल लेनी है एक बार में कि ये पूरा रोल जब अपोजिट साइड में हम दूसरी डायरेक्शन में लपेटे ना, तो पूरा इस टेप के बंडल के चारों तरफ लपट जाए एक बार। अब इस बंडल को हमें वहाँ वहाँ फेर लेना है जहाँ कहीं भी थोड़ी सी रफनेस नज़र आती है, वाइट वाइट से पार्टिकल नज़र आते हैं या थोड़ी बहुत भी हमें जो है ना डस्ट नज़र आती है। इससे दोस्तों इतने छोटे छोटे रुए भी रिमूव हो जाते हैं जो बाज़ार वाली रुए रिमूव करने की मशीन आती है ना, वो भी नहीं निकाल पाती है। तो दोस्तों, मुझे ऐसा करते हुए देख करके आपको अटपटा ज़रूर लग रहा होगा, लेकिन यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा कारगर ट्रिक है। ब्लैक कपड़े पे इसे अप्लाई करके ज़रूर देखिए, आपको खुद इसके अमेजिंग रिजल्ट मिलेंगे। तो दोस्तों, शर्ट में आगे पीछे जहाँ कहीं भी मुझे डस्ट पार्टिकल्स और रुए नज़र आ रहे थे, मैंने इस बंडल को फेर लिया है। अब मैं फाइनली इस टेप को आपको उतार के दिखाती हूँ। तो दोस्तों, रिज़ल्ट आपकी आँखों के सामने है, फ़र्क आप खुद देख सकते हैं। जितनी भी डस्ट थी, छोटे छोटे रुए थे, सारे के सारे इस टेप के ऊपर चिपक गए हैं। क्लियर टेप भी आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, ट्रिक पसंद आई हो तो छोटा सा लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो बेल आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब कर लेना ताकि इस तरह की यूज़फुल टिप्स आपको टाइम पे मिलती रहें। दोस्तों, साबुन निकालने के बाद इस पैकेट को हम हमेशा फेंक देते हैं, लेकिन आज के बाद मत फेंकिएगा, खासकर गर्मी में ये बहुत काम आएगी। दोस्तों, इसके अंदर छोटे छोटे से ना कट बना लीजिएगा और उसके बाद जो इसके अंदर का जो एनवेलप है ना, उसे निकाल लीजिएगा। उसे निकालने के बाद भैया थोड़ा सा गीला हो गया है, मैं इसे सुखा लेती हूँ। सुखा लेने के बाद इसके अंदर छोटे छोटे ना कपूर के पीस रख के रोल कर लीजिएगा और रोल करने के बाद वापस इसे साबुन के पैकेट में डाल दीजिएगा। अब इसका मैं क्या करने वाली हूँ, ध्यान से देखिए दोस्तों। गर्मियों में खाने के आसपास, गैस के आसपास, मिक्सी के आसपास छोटे-छोटे मच्छर और छोटी-छोटी छिपकलियाँ तो भाई बहुत ही ज़्यादा आ जाती हैं। बच्चों को डर लगता है और हमें भी डर लगता है कहीं खाने के सामान में ना गिर जाएं। तो आपके घर में छिपकलियाँ जहाँ कहीं भी रसोई में ज़्यादा आती है ना, गैस के आसपास, मिक्सी के आसपास या फिर आटे के ड्रम के पास, तो छिपकलियाँ डेरा डाल के रखती हैं।
सिंक के नीचे भी छिपकलियाँ बहुत मिलती है, वहाँ पे आप इसे रख दीजिए। एक तो साबुन की महक, ऊपर से कपूर की स्ट्रॉन्ग खुशबू, दोनों चीज़ें छिपकली तो दूर उसकी परछाई को भी पास नहीं आने देंगे, एक भी मच्छर नहीं आएगा। तो उम्मीद करती हूँ ये वाली ट्रिक भी आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, दवाई के पत्ते जो खाली हो चुके हैं, यानी जिनकी दवाई हम निकाल चुके हैं, उन्हें कभी भी ना फेंकें, ये बहुत ही ज़्यादा काम आ जाते हैं। घर में जब भी कैंची और चाकू पुराने हो जाते हैं तो धार बिल्कुल ख़त्म हो जाती है तो ये दवाई के जो पत्ते होते हैं ना, इन्हें लगातार काटने से कैंची की धार बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो जाती है। और इन्हें काटने के बाद आप कोई भी रफ चूड़ी, आपके घर में कोई भी कांच वाली चूड़ी है ना, उसे ले लीजिए और कैंची को दो से तीन मिनट तक उसके ऊपर कट करते रहिए। तो दोस्तों, कैंची चाहे कितनी भी पुरानी हो, कितनी भी उसकी धार कम हो, अगर ये दोनों चीज़ें यानी कैंची को चूड़ी पर चलाना और कैंची से दवाई के पत्ते काटना, अगर आपने चार से पाँच बार भी कर दिया ना तो फिर से कैंची की धार वापस आ जाएगी पुराने जैसी। तो दोस्तों, मैं हमेशा यही वाली ट्रिक अपनाती हूँ, आपको भी पसंद आई हो तो छोटा सा लाइक ज़रूर कर देना। दोस्तों, ये जो ज्वेलरी पाउच आते हैं ना, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आते हैं और हम ज़्यादा आ जाते हैं तो हम इन्हें फेंक देते हैं। लेकिन क्या आपको पता है ये कितने ज़्यादा काम आ जाते हैं? जिन बेड के साथ में ड्रोर अटैच नहीं होती है, साथ में कोई हम स्टूल भी नहीं रख सकते हैं, ऐसा कोई अरेंजमेंट नहीं है, वहाँ पे आप इन्हें साइड पे इस तरह से अटैच कर लीजिए। इनमें आप रात को अगर विक्स लगाते हो, वैसलीन लगाते हो, या फिर आपको रात को गाने सुनने का शौक है तो आप मोबाइल रख सकते हैं, हैंकी रख सकते हैं, ज़रूरत का कोई भी सामान रख सकते हैं। तो आप भी इस ट्रिक को ज़रूर ट्राई करें, पसंद आई हो तो दोस्तों में भी शेयर कर दें। दोस्तों, ये वाली बात तो आपने भी नोटिस की होगी कि जब भी हम मार्केट से नया कंघा खरीद के लाते हैं ना तो 10-15 दिन तक हमारे सिर में बहुत ही ज़्यादा चुभता है। तो ऐसे में बहुत ही आसान सी छोटी सी ट्रिक है, इसे ट्राई कर लीजिए। प्रेस को सिर्फ एक से दो मिनट तक गर्म करके ठंडा कर लेंगे, ज़्यादा गर्म नहीं करना है, और उसके ऊपर ना कंघे को इस तरह से रखेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि कंघों को ना इस तरह से प्रेस पे करने से क्या होगा, तो मैं आपको बताती हूँ कि जो एकदम से शार्पनेस होती है ना इन दांतों की, वो ना प्रेस में इस तरह से करने से ना थोड़ी सी मेल्ट होके ना राउंड राउंड शेप में आ जाती है और फिर ये दांते ना तेज़ ना लग करके सॉफ्ट लगने लगते हैं। तो दोस्तों, बातें छोटी छोटी सी हैं लेकिन सच में इतनी असरदार हैं कि इन्हें ट्राई करने के बाद लाइफ सच में आसान हो जाती है। तो उम्मीद करती हूँ ये वाली ट्रिक भी आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, गर्मियों में जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा डिमांड होती है वो है हमारी प्यारी बर्फ़। शिकंजी बनाओ, शेक बनाओ, चाहे कुछ भी बनाओ, बर्फ़ तो चाहिए ही चाहिए। लेकिन बर्फ़ की डिमांड जितनी जल्दी होती है इतनी जल्दी बर्फ़ नहीं जमती है। लेकिन अब से इस ट्रिक के बाद बर्फ़ भी जम जाएगी डिमांड से पहले। जितने पानी की आपको बर्फ़ जमानी है उसमें डाल लीजिए थोड़ी सी चीनी और बस कुछ सेकंड इसे गर्म करना है। हल्के गुनगुने इस पानी में जब चीनी मिल जाएगी ना और फिर हम इसे जमाएंगे तो सिर्फ एक घंटे के अंदर आपकी बर्फ़ जम के तैयार हो जाएगी। तो दोस्तों, इसमें कुछ भी फेक नहीं है, एकदम से ट्राइड एंड टेस्टेड ट्रिक है, ज़रूर ट्राई करना और पसंद आए तो दोस्तों में भी शेयर करना।
अक्सर हम सभी की मिक्सियाँ इसी तरह से फैली रहती हैं, जगह भी ज़्यादा लेती हैं तो देखने में ऑर्गेनाइज भी नहीं लगती हैं। तो ऐसे में बेकार पैन का ढक्कन जिसे हम फेंकने वाले थे बहुत ही यूज़फुल है। डबल साइडेड टेप लगा के इसे इस तरह से पेस्ट कर लेंगे और रोल करके तार को जब इसमें लगाएँगे ना तो बहुत ही ज़्यादा ऑर्गेनाइज लगेगा, स्पेस भी कम लेगा। तो है ना अच्छी ट्रिक, ज़रूर अप्लाई करना। अब बारी आती है आज के आखिरी टिप की, जो है होली स्पेशल ट्रिक। दोस्तों, अगर आप भी होली के बहुत ज़्यादा शौकीन हैं और पक्के रंग से होली खेलने वाले हैं तो होली खेलने से पहले थोड़ी सी तैयारी कर लीजिए ताकि आपकी स्किन ख़राब ना हो। तो होली खेलने से पहले आप गोले का तेल और घी को आपस में मिक्स कर लीजिए और हल्का सा गर्म कर लीजिए। उसके बाद शरीर पे सभी जगह लगा लीजिए। जितना मर्जी पक्के रंग से होली खेलना, नहाते वक्त जब हल्की सी साबुन ही आप लगाएँगे ना तो बिना रगड़े ही सारा रंग एक बार में उतर जाएगा। वरना दोस्तों आप अच्छी तरह से जानते हैं कि पक्का रंग उतरने में हफ़्ते दस दिन आराम से लग जाते हैं। और हमारी सेकंड लास्ट टिप भी इसी से रिलेटेड है। दोस्तों शरीर का रंग तो फिर भी उतर जाता है, लेकिन जो रंग नखूनों में लग जाता है ना उसे उतरने में महीने लग जाते हैं। तो ऐसे में यदि आप लड़की हैं तो आप होली खेलने से पहले डार्क रंग की नेल पॉलिश लगा लीजिए, लेकिन अगर आप मेल हैं तो जो ट्रांसपेरेंट रंग की ग्लोसी जो नेल पॉलिश होती है ना उसे ला के रखिए, आप उसे लगा सकते हैं। नेल पॉलिश लगाने के बाद सारा पक्का रंग नेल्स के ऊपर आके टिक जाता है, नेल्स अंदर से ख़राब नहीं होते हैं। और होली खेलने के बाद आप रिमूवर से रिमूव करना, सारे नेल्स क्लियर नजर आएंगे। तो दोस्तों जो टिप पसंद आए उसे लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं और आपको पसंद आया हो तो बेल आइकन प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि वीडियो अपलोड होने के बाद तुरंत आपको मिल सके और आप उसका लाभ उठा सकें। तो दोस्तों फिर मिलूंगी नए वीडियो में नए टिप्स के साथ, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना, और हाँ मेरे और मेरे परिवार की ओर से आप सभी के लिए होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं।